Sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम सीखेंगे ये सुंदर सा shawl muffler स्टोल का डिज़ाइन। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बताएँ।
आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमेशा की तरह डबल ऊन लेकर हम चेन बनाएँगे, फाउंडेशन चेन। जितनी हमको चौड़ाई रखनी है, मफलर है, शॉल है, स्टोल है, जो भी आपने साइज तय करा है उससे थोड़ी सी ज़्यादा चौड़ाई की चेन बना लीजिए, जिससे लास्ट में कभी-कभी कम ना पड़े, हमको उधेड़ कर दोबारा ना शुरू करना पड़े। तो मैं थोड़ी सी चेन बनाकर फिर आपको मिलती हूँ। अभी हम एक छोटे सैंपल पर ही देखेंगे, बहुत छोटा भी नहीं, बड़ा है, जैसे मफलर के साइज का एक हम सैंपल बनाएंगे। चेन हमने बना ली, ऊन को हमने सिंगल कर लिया। अब हम मुड़ेंगे। आखिरी बार की जो ये डबल ऊन थी इस पर हमने टाइट करके एक चेन खींच ली है। अब हम तीन चेन बना रहे हैं और साइड में हम एक क्लस्टर लेकर जाएंगे एजिंग की तरह, किनारे की तरह। तो वो हमारा है एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया। आसान रहता है ये बनाना, हर कोई इसको बना सकता है, इसलिए मैं इसको पसंद करती हूँ कि जो बिगनर हैं वो भी इसको बना सकते हैं आराम से। तो ये तो हमारे हमेशा, ये क्लस्टर हमेशा साइड में इसी तरह जाएगा। इसके बीच में हम डिजाइन लेंगे और आखिरी में फिर दूसरी तरफ भी इसको हमें बनाना है। तो अब हमारा डिजाइन शुरू होता है। हमको बनाने हैं सबसे पहले सात, सेवन डबल क्रोशिया। तो नीचे हम एक चेन छोड़कर और आगे जा रहे हैं और सात, सेवन डबल क्रोशिया, एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। थोड़ा झोल का, खिंचाव का हमें ध्यान रखना पड़ता है। अगर हमारी कोई चेन बहुत ढीली है तो हमको उसमें दो बार बनाना पड़ सकता है और अगर बहुत टाइट हो गई है तो हम उसको छोड़ भी सकते हैं। ये जो फाउंडेशन की लाइन है, जो पहली लाइन है शुरुआत वाली, अगर ये सही हो जाए तो आखिर तक हमें कोई परेशानी नहीं होती है। तो इसलिए पहली लाइन पर हमें थोड़ा सा विशेष ध्यान देना होता है। देखिए एकदम सीधा जा रहा है ना, तो ये हमारा साइड का हो गया, ये हमारे छह डबल क्रोशिया छह चेन में बन गए हैं। ये हमने सातवां बना लिया। ये साढ़े तीन एम एम का, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का क्रोशिया का हुक है। आप अपने हाथ के हिसाब से, उनके हिसाब से थोड़ा आगे पीछे भी कर सकते हैं। अब हम आगे चलेंगे तो दो चेन बनाई है, लेकिन क्योंकि दो चेन बन रही है ना, थोड़ा टाइट ही बनानी है, ढीली ढीली नहीं बनानी है। उसके बाद नीचे की दो चेन की जगह छोड़ दी और फिर एक डबल क्रोशिया, फिर से दो चेन और इसके बाद नीचे की दो चेन छोड़ेंगे। या देख लीजिए, अगर जैसे मुझे यहाँ लग रहा है कि मेरी लूज है वो चेन, तो एक चेन छोड़ने से ही हो रहा है, तो मैंने एक ही चेन को छोड़ा है। तो इस तरह से हमने ये दो चेन, एक डबल क्रोशिया, दो चेन का एक बीच में जगह बनाई। अब उसके बाद आगे हमको तेरह, थर्टीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो वही प्रत्येक चेन में एक एक बना लीजिए और कहीं एडजस्ट करना है तो उसको एडजस्ट कर कर थर्टीन, तेरह डबल क्रोशिया हमको बनाने हैं। अभी हम डिजाइन को थोड़ा और बड़ा कर रहे हैं, इसलिए फिर से हमने दो चेन बनाई और फिर से हमने इसको देखा यहाँ पर रखकर एक डबल क्रोशिया, फिर से दो चेन और फिर से तेरह बार हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। मतलब ये एक जो डिजाइन है ना, ये यहाँ पर बनेगा और ये यहाँ पर बनेगा। तो ये तेरह डबल क्रोशिया बनाकर फिर मैं मिलती हूँ आपको।
हम एक बार समझ लेते हैं कि देखिए ये जो एक डबल क्रोशिया हम बना रहे हैं वो ये है, तो इससे हमारा ये वाला फॉर्मेशन आएगी। तो बनाते बनाते जाएंगे, हमको जितनी भी चौड़ाई लेनी है, और लास्ट में जाकर ये जो तेरह वाला हम बना रहे हैं उसके बाद हमको एक अकेले क्रोशिया वाला भी बनाना है और उसके बाद फिर हमको ये सात डबल क्रोशिया लेने हैं जैसे हमने शुरुआत में लिए हैं। और ये वाली जो धारियां हैं, ये जो डबल क्रोशिया की पूरी लाइन है, ये हम डिजाइन शुरू करके बाद में भी हम उलटकर इसको जितना भी चौड़ा हमें बनाना है वो हम बना सकते हैं, और यदि हम ना बनाना चाहें तो हम बिना बनाए भी यहीं पर झालर लगा सकते हैं। ये जब हमने शुरू करा है तो इस तरह से कुछ दिखाई दे रहा है, तो हम पलट कर इसको ऐसे पलटेंगे हम और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया की लाइन बना सकते हैं, या तो हम इस तरह भी रख सकते हैं। तो हमने तेरह थर्टीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर से दो चेन और एक डबल क्रोशिया, दो चेन, और इस बार हमको यहाँ पर सात सेवन डबल क्रोशिया हम बनाएंगे किनारे वाले। लास्ट हम कर रहे हैं डिजाइन, हम इतना ही चौड़ा आपको बनाकर दिखाने वाले हैं। सेवन डबल क्रोशिया हो गए। अब हमने एक नीचे की चेन छोड़ दी या दो छोड़ देते हैं, एक ही छोड़ते हैं। और उसके बाद जो हमारी साइड का क्लस्टर है, जो हमारी बाउंड्री वॉल है, उसके लिए हम बना रहे हैं दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया। इस तरह से हमने थोड़ी सी एक्स्ट्रा चेन बनाई थी तो हमारा डिजाइन अब पूरा हो गया है। बस इतनी ही चौड़ाई हमको लेकर आपको दिखाना है। ये हमारी एक्स्ट्रा चेन है तो इनको हम उधेड़ देंगे और हमारा काम अब और चेन की हमको ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से ये आसानी से उधड़ जाती है। आखिरी देखो, आखिर तक हम पहुंच गए। एक बार और उधेड़ें, नहीं अभी नहीं उधेड़ रहे हम इसको। बस इसको अब हम इस तरह से खींच के टाइट कर देते हैं। अगर गांठ लगानी है तो गांठ भी लगा दीजिए। ये हमारा चेन का काम हो गया खत्म। अब हम मुड़ेंगे और हम ऊपर की अपनी बुनाई शुरू करेंगे। मुड़ने के लिए हम अपना कोई एक नियम बनाएंगे कि हमने दो चेन का नियम बना लिया है। आप दो चेन तीन चेन का देख सकते हैं, जैसे भी आपका हाथ हो। तो दो चेन बनाकर दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया, ये मैंने अपना साइड का किनारी का काम कर लिया। ये तो बार बार ऐसे ही करना है। अब हम चलेंगे इस डिजाइन पर आगे। ये जो हमारे सात सेवन डबल क्रोशिया थे, तो इनके ऊपर अब हमको बनाना है पांच, फाइव डबल क्रोशिया इनके ऊपर बनाने हैं। दो बन गए, ये हमारा तीसरा बन गया, ये चौथा बन गया और ये पांचवा। बस सात के ऊपर हमने पांच बनाए। अब फिर से हमने दो चेन बनाई। तो देखो मैं यहां से ना ये जो एक नीचे ऊन दिखाई दे रही है, तो तीन ऊन के नीचे से मैं निकाल रही हूँ, थोड़ा सा मजबूत रहेगा। एक डबल क्रोशिया, दूसरा डबल क्रोशिया और तीसरा डबल क्रोशिया, तीन हो गए, दो चेन और यहीं पर दोबारा फिर से एक डबल क्रोशिया, दूसरा और तीसरा। इस तरह से ये जो हमारा था एक सिंगल, उसके ऊपर हमने इसको बनाया है। ये अब बढ़ेगा और ये दो चेन लेकर ये जो हमारा तेरह थर्टीन डबल क्रोशिया है ये घटेगा। जैसे वो ऐसी शेप जा रही है ना, बर्फी वाली शेप, तो ये अधूरे से आधे से शुरू हुई है, ये आधे से शुरू हुई है, अभी ये घटेगी, फिर ये बढ़ना घटना बढ़ना घटना, फिर ये बर्फी नुमा डायमंड शेप जाएगी।
तो तेरह के ऊपर हमको नौ डबल क्रोशिया बनाने हैं, इसलिए दो हमको छोड़ देने हैं। अब हम तीसरे में गए और तीसरे में जाकर हमने पहला बनाया, फिर हमने दूसरा बनाया, बस इसी तरह से नौ डबल क्रोशिया इनके ऊपर हम बनाएंगे। चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो ये बात तो समझ में आ गई। फिर से हमारे दो डबल क्रोशिया इधर के भी रह गए, दोनों तरफ एक समान हो गया। दो चेन बनाई, इस अकेले सिंगल डबल क्रोशिया पे हमको वही करना है, तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया। बहुत आसान Simple design है और स्टोल में शॉल में अच्छा लगेगा, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर से दो चेन और जो ये हमारे तेरह थर्टीन डबल क्रोशिया हैं इनके ऊपर नौ डबल क्रोशिया। तो जितना भी हमारा चौड़ाई है, फिर से हमने दो चेन ली और ये हमारा अकेला वाला क्रोशिया आ गया। इसके ऊपर जाकर, इसके ऊपर जाकर हम वही तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया वाला काम करेंगे। ये हो गए तीन डबल क्रोशिया, दो चेन हो गई और तीन और डबल क्रोशिया हो गए। दो चेन बनाई और जैसा राइट साइड में होता है सीधी तरफ वैसा ही उल्टी तरफ होता है। तो यहाँ हमको वही पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं, फाइव। तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, पांच डबल क्रोशिया हो गए। ये सीढ़ी सी बनने लगी, ये छोटा होने लगा। और ये जो हमारा साइड की बाउंड्री वॉल है इसमें हमने दो डबल क्रोशिया, एक चेन और दो डबल क्रोशिया, इसके बाद और दो डबल क्रोशिया। फिर वही मेरा दो चेन का रूल है, मैंने दो चेन की बात तय करी है, दो चेन बनाई, मुड़ गए। फिर हम आगे चल रहे हैं, ये साइड का हो गया। तो गिनती ऐसी रख रहे हैं हम कि हमें याद रहे। पांच थे, अब की बार हमको सिर्फ तीन डबल क्रोशिया इसके ऊपर बनाने हैं, जो हमारी सीढ़ी बन रही है ना ये, तो ये हमने सिर्फ तीन डबल क्रोशिया बनाए। तो हमने ये तीन डबल क्रोशिया बनाए, ये सीढ़ी जैसी हमारी बन गई। फिर से दो चेन बनाई और ये जो हमारे बढ़ने वाली जगह है जहां डिजाइन बढ़ेगा उसके पहले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर जाकर हम तीन डबल क्रोशिया बना रहे हैं। एक ही जगह से तीनों को हमने उठाया। उसके बाद दो चेन बनाई और अब जो अगला वाला ग्रुप है तीन डबल क्रोशिया का, इसका जो आखिरी डबल क्रोशिया है उसके ऊपर जाकर हमने तीन डबल क्रोशिया एक ही जगह से उठा रहे हैं। तो ये हमारा एक अलग तरह का बनेगा, फॉर्मेशन अलग तरह की होगी। अब फिर से हमने दो चेन बनाई और अब तो आपको समझ में आ गया है कि ये जो हमारा है ये भी हमारा घटेगा। ये पहले तेरह थे, उसके बाद नौ थे, तो इस बार आप बताओ कितने होंगे? तो चार चार घटे हैं, इस बार हमारे सिर्फ यहां पर पांच होंगे। तो हमने पहले दो को छोड़ दिया, तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर जाकर हमने एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो ये हमारी अच्छी सी सीढ़ी बन गई। फिर से दो चेन और ये जो पहला वाला डबल क्रोशिया है इसी के ऊपर जाकर हमको तीन डबल क्रोशिया बना रहे हैं। अब मैंने ये दो ऊन के नीचे से ही लिया है, मैंने जो वी है उसी के नीचे से लिया है। फिर से दो चेन और ये जो आखिरी वाला डबल क्रोशिया है इसकी दो ऊन के नीचे से ही मैं लेकर फिर से इसमें तीन डबल क्रोशिया एक ही जगह से उठा रही हूँ। तो बस ये डिज़ाइन तो इसी तरह जाना है, अब आपको समझ में आ गया है। तो ये मैं आखिरी यहाँ तक पहुंचकर फिर आपको मिलती हूँ। ये करते करते आ गए, आखिरी में तीन डबल क्रोशिया बनाए और ये हमने अपने साइड की बाउंड्री वॉल बना रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, दो चेन बनाएंगे, ये सब छोड़ देंगे। ये जो तीन डबल क्रोशिया हैं इनका जो पहला वाला डबल क्रोशिया है उस पर जाकर हम एक ही जगह पर तीन डबल क्रोशिया बना रहे हैं। दो बन गए और ये हमारा बन गया तीसरा। फिर से दो चेन ली हमने और ये जो बीच में दो चेन की जगह है इस पर जाकर तीन डबल क्रोशिया बनाए। फिर दो चेन ली हमने और ये जो हमारा ग्रुप है इसमें जो आखिरी वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर जाकर एक ही जगह से तीन डबल क्रोशिया बनाए। तो इसमें दो तरह की ये बनावट जा रही है, तो ये बनावट आप अलग समझ लीजिए और ये वाली बनावट आप अलग समझ लीजिए। बस इतना ही समझना है आपको कि ये बढ़ रहा है, फिर ये छोटा होगा, ये छोटा हो रहा है तो ये बढ़ेगा आगे जाकर। फिर से दो चेन बनाई और ये हमारे पांच डबल क्रोशिया में जो बीच वाला है, दो उधर से छोड़ दिए, दो दूसरी तरफ छोड़ दिए जाएंगे, बीच वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, बस दो चेन। और उसके बाद हम अपने आगे की बुनाई वही है, ये तो अब आपको समझ में आ गया। पहले डबल क्रोशिया के ऊपर तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, बीच के दो चेन के अंदर तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, आखिरी ग्रुप का जो पहल आखिरी वाला डबल क्रोशिया है उसके ऊपर एक ही जगह से तीन डबल क्रोशिया, फिर से दो चेन और यहाँ बीच में एक अकेला डबल क्रोशिया। तो ये वाला बनाकर फिर मैं मिलती हूँ आपको। जैसा राइट साइड वैसा ही लेफ्ट साइड, दो चेन बनाई, इस सबको छोड़ दिया और हम आ गए अपने किनारे पर, ये हमने कर लिया। तो एक तो ज़रूरी बात यह है कि वीडियो आप अंत तक देखा करिए, क्योंकि कुछ ना कुछ ज़रूरी बात रहती है, आप उनको मिस ना करें। अब दूसरी बात यह है कि अगर आपको ये बहुत ढीला ढीला लगे तो आप अपना क्रोशिया बदल लीजिएगा, क्रोशिया पतला कर सकते हैं। क्रोशिया पतला करने से आपका ढीलापन जो है वो कम हो जाएगा। तो ये आपकी इच्छा है, आपकी ऊन जैसी है, आपका बुनने का तरीका कैसा है, इस बात से ये निर्भर करता है। तो देखिए इस तरह से हम यहाँ तक पहुँच गए हैं। अब हम चलेंगे आगे। अब ये जो हमारे पास जगह है इसमें हमको बनाने हैं तीन डबल क्रोशिया। आपको मैं वैसे अगर समझाऊं आप समझ पाए तो ये जो हुआ है ना ये अब उल्टा जा रहा है। यहाँ तीन थे यहाँ तीन आएंगे, यहाँ पांच थे तो यहाँ पांच आएंगे, इस तरह से ये उलट जा रहा है डिजाइन, है ना। अब हम उसके बाद फिर से दो चेन लेते हैं और दो चेन लेने के बाद ये हमारे तीन क्लस्टर हैं, तीन तीन डबल क्रोशिया के तीन जगह हैं। तो अब हमको इनको दो जगह करना है। तो अब ये जो फूल है इसमें ये तीन जगह हमने बनाया था, अब हमें दो जगह बनाना है। तो इसको घटाने का तरीका ऐसा है कि जो ये बीच वाला हमारा तीन डबल क्रोशिया का है, इसके पहले डबल क्रोशिया के ऊपर हमने तीन बनाए, दो चेन हम पहले ले ही चुके हैं यहाँ पर, फिर से दो चेन ली और इसका जो आखिरी वाला तीसरा डबल क्रोशिया है उसके ऊपर जाकर हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए। इस तरह से हमने ये घटाया है। अब फिर से दो चेन ली हमने और हम आगे चल रहे हैं। आगे चलने के लिए हमने ये एक हमारा अकेला है, इसके साइड में पांच करने हैं ना हमको, याद है ना, तो दो हमने साइड में बनाए, इसके ऊपर एक बनाया तीन डबल क्रोशिया, ये चौथा और ये पांचवा। तो ये एक था, ये पांच थे, तो इस तरह से ये बढ़ेगा अब और ये घट रहा है। तो गिनती तो मैंने आपको समझा दी, मुझे लग रहा है बात तो आपको समझ में आ गई। दो चेन इसको छोड़ दिया, ये सेंटर वाले पर आ गए, बीच वाले पर, उसके पहले डबल क्रोशिया के ऊपर ही तीन डबल क्रोशिया का ग्रुप बनाया, दो चेन ली और, और उसके तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर दूसरा तीन डबल क्रोशिया का ग्रुप बनाया, ये एक दो और तीन। फिर से दो चेन ली, आगे बढ़ गए, इन सबको छोड़ दिया, इसके ऊपर आ गए और यहाँ पर आकर दो साइड में डबल क्रोशिया, एक इसके ऊपर, तीन हो गए, ये चौथा और ये पांचवा, फाइव डबल क्रोशिया हमने इस तरह से बनाए। तो ये मैं बनाकर फिर लास्ट में आपको फिर मिलूंगी। ये हमने कर लिया, लास्ट में हम आ गए, दो चेन बनाई और इधर हमको तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, जैसा राइट साइड में वैसा ही लेफ्ट साइड में। ये हमने इधर ऐसे बनाया था। इसके बाद फिर हमारा जो ये साइड का दो डबल क्रोशिया, एक चेन दो डबल क्रोशिया है, इसको हम बना लेंगे। दो चेन मुड़कर फिर से इसमें दो डबल क्रोशिया। अब अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो देखिए ये उल्टे जा रहे हैं, यहाँ पर तीन है तो अब पांच होना है, है ना, और यहाँ पर जो ये दो हैं तो इसका आगे एक होना है। तो इस तरह से ये घटना और बढ़ना दो डिजाइन का एक साथ चलेगा। तो हम तीन डबल क्रोशिया के ऊपर तो तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे और आगे वाली जो जगह है और आगे वाली जो जगह है इसमें दो और बनाएंगे। टोटल हो गए हमारे पांच। दो चेन ली हमने और ये सेंटर में जाकर यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बना रहे हैं। ये जो दो चेन की जगह थी इसमें जाकर हमने तीन डबल क्रोशिया, फिर से दो चेन ली हमने। अब हम आ गए यहाँ पर, ये अब आप समझिए, अब हम आगे चल रहे हैं तो फिर से आप समझ लीजिए, ये एक है, ये पांच है, यहाँ पर ये पांच है, यहाँ नौ है, यहाँ तेरह है, तो ये इसी तरह बढ़ेगा। पांच के ऊपर नौ करूंगी मैं, अगली बार तेरह करूंगी मैं। तो इसके लिए ये मैंने दो चेन बनाई है और दो चेन बनाकर यहाँ पर मैं दो डबल क्रोशिया बना रही हूँ इस साइड में। पांच के ऊपर मैं पांच बनाऊंगी और दूसरी तरफ जाकर मैं फिर दो बनाऊंगी, तो मेरे नौ डबल क्रोशिया हो जाएंगे। पांच के ऊपर पांच बनाऊंगी और दूसरी तरफ जाकर फिर से दो एक्स्ट्रा बनाऊंगी, तो मेरे नौ डबल क्रोशिया हो जाएंगे। ये हम आ गए दूसरी साइड, यहाँ आकर हमने दो और बना लिए, नौ डबल क्रोशिया हमारे हो गए। फिर से दो चेन और यहाँ पर आकर फिर यहाँ पर आकर दो चेन की जगह में तीन डबल क्रोशिया।
बस इसी तरह से हम आगे बढ़ेंगे। ये जो बीच के फूल हैं देखिए इस तरह से जा रहे हैं और हम आ गए इस साइड में। यहाँ पर आकर हमको ये हमारे जो तीन डबल क्रोशिया हैं इनको पांच करना है। तो ये मैंने दो बनाया, तीन के ऊपर तीन बनाऊंगी और, और साइड की जो मेरी ये एज है इसको मैं वैसे ही दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया, दो चेन बनाकर आगे जा रहे हैं। तो ये जो पांच हैं इसको हम सात करने वाले हैं। पांच डबल क्रोशिया जो हैं इसके ऊपर हम सात करेंगे, पांच के ऊपर पांच, दो हम आगे एडिशनल बनाएंगे, फालतू एडि, दो हम आगे एक्स्ट्रा। ये पांच के ऊपर पांच और दो हमने आगे बना लिया। अब फिर से दो चेन बनाई हमने। अब ये समझिए कि हमको क्या करना है। ये जो हमारे तीन है ना, यहाँ पर हमको एक डबल क्रोशिया उठाना है। तो ये मैं फिर यहाँ पर, आप कैसे भी उठा लीजिएगा, कोई भी अपना नियम बना लीजिएगा। मैं थोड़ा सा तीन ऊन के नीचे से उठाकर बना रही हूँ। ये एक डबल क्रोशिया बनाया, दो चेन ली, और ये जो हमारा आगे का नौ डबल क्रोशिया है ना, यहाँ पर हमको तेरह डबल क्रोशिया, थर्टीन डबल क्रोशिया करने हैं। तो ये जो अकेला वाला है, ये हमारा ये जो अकेला वाला है ये बन गया है। अब यही हम दोहराएंगे, ये जो प्रक्रिया यहाँ हमने पकड़ी थी वो आगे हमें करनी है। तो इसके बाद तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ जाना चाहिए डिजाइन, है ना। तो ये तेरह डबल क्रोशिया करके मैं थोड़ा सा एक लाइन आपको और करके दिखा दूंगी। ये देखिए तेरह कर लिया हमने, फिर से आ गए हम। ये जो हमारे तीन डबल क्रोशिया हैं उसके ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बना लिया, फिर से दो चेन, और यहाँ पर हमको तेरह डबल क्रोशिया बनाने हैं। दो हमने बाहर से बनाए और बाकी नौ के ऊपर नौ बनाएंगे और दूसरी तरफ दो और बनाएंगे, दो और बनाएंगे। फिर से दो चेन। अभी ये तीन डबल क्रोशिया आए हमारे, इसमें बीच वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक अकेला डबल क्रोशिया, दो चेन, और यहाँ पर ये हमारे पांच डबल क्रोशिया हैं तो हमने दो बाहर बनाए, शुरुआत में बनाए, और इन पांच के ऊपर पांच बनाएंगे, तो ये हमारे सेवन, सात डबल क्रोशिया हमारे हो गए हैं। इसके बाद तो साइड है, लौट के मैं आकर आपको फिर से एक बार मिलती हूँ। अब देखिए ये हमारी सेकंड जो लाइन है वो सेकंड लाइन यहां पर आएगी। सेकंड लाइन में हमने क्या करा था, सात के ऊपर हमारे पांच डबल क्रोशिया आएंगे, तो ये मैं पांच डबल क्रोशिया बना रही हूं, एक, दो, तीन, चार और पांच। दो चेन ली और फिर हमको ये जो हमने बनाया था इसके ऊपर, यही मैं तीन ऊन के नीचे से निकाल रही हूँ, एकदम दो ऊन से नहीं ले रही हूँ, ये तीसरी ऊन भी ले ली है। तो तीन डबल क्रोशिया एक साथ एक ही जगह पर, तीन डबल क्रोशिया ये एक ही साथ हम बना रहे हैं, दो और तीन।
और तीन, दो चेन, यहीं पर दोबारा फिर से तीन डबल क्रोशिया। वही दोहरा रही हूं मैं, सिर्फ आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए, कोई डाउट ना रहे, इसलिए मैंने ये दिखा दिया। तो बस इसी तरह से होगा वीडियो। आप अभी और थोड़ा देखें क्योंकि मैं स्टोल का साइज और ऊन बताने वाली हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ये मैं मफलर ही बना रही हूँ। जब ये पूरा हो जाएगा तो मैं आपको दिखा दूंगी कि इसमें कितनी ऊन लगी और इसकी क्या लंबाई चौड़ाई रखी है। तो आइए अब हम अपने स्टोल की तरफ चलते हैं। अगर आप चाहें तो बाद में यहाँ पर ऊन जोड़कर सिर्फ डबल क्रोशिया की दो या तीन लाइन या जो भी आप और कुछ करना चाहें, झालर लगाने की व्यवस्था वो कर सकते हैं। ये वीडियो बहुत लंबा हो गया है तो मैं वो नहीं बता रही हूँ, और बहुत सारे वीडियोस में हमने झालर आदि लगाना बताया है तो आप वहां पर देख सकते हैं। ये देखिए, तीन लाइन आप डबल क्रोशिया की बना सकते हैं। उसके बाद ये चेन से इस तरह से बनाया है, सिंगल ऊन से चेन बना लीजिए ये, या डबल ऊन से बना लीजिए, आप अपनी इच्छा अनुसार ये बना सकते हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये झालर कैसे लगी है और झालर का साइज क्या है। इसमें हमारी पास पास है, दूर दूर है, तो हम ज़्यादा घटाना बढ़ाना करते हैं। छः ऊन है, इनको एक साथ पकड़ना है इस तरह से, और ये हमारी जो चेन बनी हुई है इसको इस तरह से निकाला और ढीला करा और इसको थोड़ा सा इमेट लीजिए या इसको बड़ा कर लीजिए और इस तरह से ये निकल गई। ये एक तरफ एक जैसा ही रहे, यहाँ पर ये जैसा लुक है इसका, तो ये एक तरफ एक जैसा लुक रहे, इस बात का ध्यान रखना है। और इसकी जो लंबाई है तैयार झालर की, अभी मुझे इसकी ट्रिमिंग करनी है, ये लगभग साढ़े चार इंच है, तो आप दस इंच की ऊन किसी किताब के ऊपर लपेट कर काट सकते हैं। झालर की ट्रिमिंग करना बहुत ज़रूरी है। इसको इस तरह जब हम काटते हैं तो ये सब एक सीध में एक समान सुंदर हो जाती है। इसकी चौड़ाई लगभग इक्कीस इंच है, तो आप अपनी इच्छा अनुसार इसका घटाना बढ़ाना कर सकते हैं। इसकी जो लंबाई है वो लगभग बासठ इंच के करीब है। झालर अलग से, तो चार इंच के आसपास की झालर लगी है इसमें। अब झालर कितनी लंबी लगानी है ये आपकी चॉइस है, और इसको कितना लंबा रखना है, सत्तर इंच तक भी आप इसकी लंबाई बढ़ा सकते हैं। उसी हिसाब से इसकी ऊन बढ़ेगी, ऊन की मात्रा। ये लाइट वेट माइक्रो ऊन है, इसमें इसलिए कम वजन है ऊन का।
लाइट वेट हल्की ऊन भी 600 ग्राम ज़रूर लें, वरना साइज़ के हिसाब से ज़्यादा ऊन लें।
तो आशा है आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मित्रों के साथ शेयर करें और बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के ट्यूटोरियल्स का आनंद लें। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए sarada knitting. आप सभी के प्यार और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।